Hello friends, welcome to JpPharmaClasses. आज जो हमारा लेक्चर रहेगा, आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर है, ये जो है एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। हम देख रहे हैं कि बी फार्मा, एम फार्मा और डी फार्मा, इसके अलावा बी एस सी और एम एस सी के सिलेबस में एक सब्जेक्ट है, सब लोगों को पता होगा, एनालिसिस, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस करके सब्जेक्ट होगा, ये एनालिटिकल केमिस्ट्री के नाम से होगा। तो इसमें जो है एक मेन टॉपिक है स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो आज जो ये लेक्चर है हमारा, इसी के ऊपर बेस्ड है स्पेक्ट्रोस्कोपी। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नया लेक्चर। तो जो आज का लेक्चर रहेगा वो सिर्फ एक स्पेक्ट्रोस्कोपी नॉर्मली होती क्या है उसका इंट्रोडक्शन यहाँ पे हम प्रोवाइड करेंगे। तो देखते हैं, हम अपने टॉपिक पे आते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का हमारा टॉपिक है सिंपली स्पेक्ट्रोस्कोपी, ठीक है। आज का टॉपिक है हमारा स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसकी जो हम स्टडी करते हैं ये किसके अंडर में करते हैं, एनालिटिकल केमिस्ट्री में। स्पेक्ट्रोस्कोपी की जाती है स्टडी एनालिटिकल केमिस्ट्री में। मीन्स एनालिटिकल केमिस्ट्री मीन्स कि यहाँ पे हम जो है एनालिटिकल मीन्स कि एनालिसिस कर रहे हैं, ऐसी केमिस्ट्री जिसमें हम कोई भी कंपाउंड, केमिकल कुछ भी दिया हुआ है उसकी हम एनालिसिस कर रहे हैं। कंपाउंड और केमिकल कुछ भी हमारा कोई ड्रग दिया हुआ है, कोई ड्रग सब्सटेंस दिया हुआ है, तो इन सब की क्या कर रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं। मीन्स कंपाउंड सिंथेसाइज हो चुका है, बन चुका है, फाइनल हो गया है, लेकिन अब उसको चेक करना है कि वो हमारा वही एग्जैक्ट वही कंपाउंड बना हुआ है कि नहीं। उसको चेक करने के लिए हम जो है ये मेथड यूज़ करते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी, जिसको हम बोलते हैं, वो आता है एनालिटिकल केमिस्ट्री के अंडर में। तो इसमें क्या होता है कि आ, क्या होती है हमारी स्पेक्ट्रोस्कोपी, पहले सबसे पहले ये जानते हैं। तो इस, इसका मतलब ये होता है कि कोई भी हमारा एक मैटर दिया हो, मैटर मीन्स कि हमारा एक सपोज कोई हमारा मैटर बोल रहे हैं यहाँ पे, मैटर मीन्स कि यही जो हमारे केमिकल कंपाउंड ड्रग कुछ भी हुआ है, एक कुछ भी दे दिया गया है, एक्स वाई जेड कोई भी कंपाउंड दे दिया गया है। अब इसके बारे में स्टडी करनी है, इसकी प्रॉपर्टीज़ जानना है कि ये किस टाइप का है, है ना, इसकी प्रॉपर्टीज़ जाननी है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये सभी जो चीज़ें जान, जाननी है हमको, तो वो सब किसके थ्रू हम स्टडी करते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर। तो इसमें क्या होता है, अगर हम इसको सिंपल इसकी अगर हम डेफिनेशन पढ़ना चाहें स्पेक्ट्रोस्कोपी की, तो ये क्या होगी, study of, study of interaction between Matter and electromagnetic radiation, electromagnetic radiation, electromagnetic radiation. Electromagnetic radiation means क्या होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन मीन्स कि सिंपली जो हम लाइट यूज़ करते हैं, जो हमारे ये सूर्य की भी लाइट है उसमें भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, तो वो क्या है? लाइट। लाइट को ही हम क्या बोलते हैं? लाइट सोर्स जो यूज़ करते हैं उसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बोलते हैं। तो इन दोनों के बीच में जो भी कोई कंपाउंड की एनालिसिस करनी है वो, और उसके एनालिसिस के लिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं electromagnetic radiations different different type की। तो वही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और कंपाउंड के बीच में जो भी इंटरेक्शन हो रहा है और उससे जो भी रिजल्ट आ रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? स्पेक्ट्रोस्कोपिक एनालिसिस। और ये जो एनालिसिस होती है ये मेनली बेस्ड होती है किसके थ्रू हम इसको करते हैं? वेवलेंथ और वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी जो रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी होगी उसके बेस पे हम इसकी एनालिसिस करते हैं। ठीक है, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ जो हमारी रहेगी, फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ एंड और और तो इसके बेस पे ही हम जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और मैटर के बीच की स्टडी करते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड्स। तो मेनली ये किसके लिए यूज़ किए जाते हैं? मैटर के स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी के लिए जानने के लिए कि कैसा उसका स्ट्रक्चर है। कोई भी कंपाउंड दिया गया है, पता लगाना है कि वो कैसा स्ट्रक्चर है। सपोज हमको किसी ने पैरासीटामोल दे दिया, पीसीएम दे दिया और बोला कि अब ये बताओ, किसी ने बोला कि ये हमने सिंथेसाइज कर दिया लैब में, अब ये कंफर्म करना है कि कैसे, तो उसके लिए हम different kind of spectroscopy use करेंगे और उसके थ्रू हम पता लगाएंगे कि ये पैरासीटामोल ही है ऐसा। तो इसके थ्रू हम ये सब एनालिसिस करते हैं। अब जो बेसिक प्रिंसिपल इसमें इन्वॉल्व हुआ है देख लेते हैं, हेडिंग डाल दें। बेसिक प्रिंसिपल जो इसमें इन्वॉल्व हुआ है वो क्या है? बेसिक प्रिंसिपल ये है कि जो हमारा इन दोनों के बीच में एनालिसिस जो इंटरेक्शन हो रहा है उसके बाद जो रिस्पॉन्स आ रहा है, तो response of matter when electromagnetic radiation crossed और फोकस्ड ऑन it. Means कि कोई मैटर रखा हुआ है, सपोज ये एक मैटर रखा हुआ है, ये हमारा मान लो पैरासीटामोल है, हमने पीसीएम ले लिया यहाँ पे और इस पे हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को क्रॉस करवाया, तो जो भी रिजल्ट आएगा, जो भी रिजल्ट आएगा तो ये क्या होता है, इसी फिनोमिना पे बेस्ड होता है। इसका बेसिक प्रिंसिपल जो है ये यही है।
कि कोई भी कंपाउंड को, कोई भी मैटर को जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन उससे क्रॉस करवाते हैं तो जो रिस्पॉन्स आ रहा है वही है हमारा बेसिक प्रिंसिपल इसका, ठीक है। अब इसके जो different different kind of electromagnetic radiations है उसके आधार पे हमने इसको बहुत सारी अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। तो कई टाइप की अलग अलग हम स्पेक्ट्रोस्कोपी स्टडी करते हैं, उसको देखते हैं कौन कौन सी हैं। ये हैं, सबसे पहले देखते हैं कौन सी है, types of types of spectroscopy. Spectroscopy क्या होती है स्पेक्ट्रोस्कोपी, कितने टाइप्स की होती है? तो ये on the basis of on the basis of electromagnetic radiations there are there are various types of various types of spectroscopy are spectroscopy are कौन कौन सी है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे यहाँ पे लिख लें कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कौन सी हैं, उसके बाद उससे बेसिस स्पेक्ट्रोस्कोपी कौन सी होंगी, और साथ में ही हम इनकी रेंज क्या होगी ये देख लेंगे। मतलब रेंज मीन्स जो हम वेवलेंथ होगी, जो वेवलेंथ यूज़ करें उनकी वेवलेंथ के आधार पर रेंज मतलब वेवलेंथ कि कौन सी किसकी वेवलेंथ है। अब वेवलेंथ क्या होती है वो भी हम अभी बता देंगे। तो सबसे पहले हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बोल रहे हैं, एक है हमारी gamma rays. Gamma rays means gamma electromagnetic radiation. Gamma rays, gamma rays जो होती हैं ये भी एक टाइप की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं और यही इनकी हो जाएगी स्पेक्ट्रोस्कोपी, गामा स्पेक्ट्रोस्कोपी। और ये जो है इनकी जो रेंज होती है वो कितनी होती है, ये होती है हमारी more than zero point zero one zero zero one, एक second, zero point zero zero one nanometre. Okay, then दूसरी होती है हमारी एक्स रेज। एक्स रेज इनकी स्पेक्ट्रोस्कोपी, इसकी जो रेंज होती है हमारी zero point zero one two ten nanometre. Then third हम देखते हैं, इससे और जो आगे रेंज में बढ़ेंगे हम तो हम आ जाती है हमारी यूवी विजिबल।
UV visible rays. UV visible rays जो होती हैं इनमें दो टाइप की स्पेक्ट्रोस्कोपी आ जाती है। एक यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी होती है, स्पेक्ट्रोस्कोपी, और दूसरी जो है हमारी विजिबल, विजिबल को ही हम कलरीमेट्री भी बोलते हैं, विजिबल और कलरीमेट्री ये इसी में आ जाती है। मतलब जो कलर कंपाउंड होंगे वो हमारे विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में चेक किए जाएंगे और जो ट्रांसपेरेंट होंगे वो यूवी की रेंज में आ जाते हैं। तो इसके लिए जो है यूवी के लिए अलग रेंज होती है, इनकी जो रेंज होगी वो 200 से 400 नैनोमीटर होती है और जो विजिबल की होती है वो 400 से 800 नैनोमीटर होती है। ठीक है, then fourth हम देखते हैं, इससे आगे जब बढ़ेंगे तो आईआर की रेज आ जाएंगी हमारी। IR rays means IR spectroscopy, IR means infra red spectroscopy, okay, spectroscopy. इसकी तीन रेंज होती हैं अलग अलग, एक नियर मीन्स की पास की जो रेंज होगी, एक मिड मतलब मिडल की जो रहेगी, और तीसरी फार। ये हो गई। इनकी रेंज देखते हैं तो माइक्रोन में देख लेते हैं। नियर की जो है zero point eight to two point five micron, then mid की होती है टू पॉइंट फाइव से लेकर के फिफ्टीन माइक्रोन तक, और फार जो दूर की है वो fifteen to one fifty micron तक की इनकी रेंज होती है। ये तो हो गई रेंज की बात। अब इसी में हम थोड़ा सा इसका यूज़ भी पढ़ लेते हैं। तो मेनली जो हमारे स्टडी करनी है हमको, ये, अ, हम जो स्टडी करते हैं वो यूवी और विजिबल की करते हैं और आईआर की करते हैं, इन सब की ही स्टडी मेन मेन हम करते हैं। इसके अलावा मास की भी करते हैं। फिफ्थ जो है मास स्पेक्ट्रोस्कोपी भी की जाती है, मास स्पेक्ट्रोस्कोपी। ठीक है, तो अब इनका यूज़ हम पढ़ते हैं क्या है। तो यूवी जो है इसको हम मेनली वेवलेंथ चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। एब्जॉर्प्शन देखते हैं, एब्जॉर्प्शन चेक करने के लिए वेवलेंथ पहले ज़रूरी है। कोई भी कंपाउंड दिया गया, बोला गया उसका एब्जॉर्बेंस बताओ, तो एब्जॉर्बेंस के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, उसका यूवी का, यूवी में जाके उसका वेवलेंथ चेक करना होगा। Then wavelength पे हम फिक्स करेंगे और वेवलेंथ फिक्स करेंगे कि हमारे पैरासीटामोल की सपोज 243, टू, टू, 263 जैसा भी हमारे फार्माकोपिया में जो दिया होगा रेंज, उसके आधार पे चेक करेंगे कि जो हमने लैब में सिंथेसाइज की है इसमें अपनी पैरासीटामोल, तो उसका उतना ही रेंज आ रहा है कि नहीं। वेवलेंथ चेक हो गया, then okay हो गया है। उसके बाद वही वेवलेंथ जो आएगी उस वेवलेंथ पे हम फिक्स करके अपना एब्जॉर्बेंस चेक करेंगे और तब देखेंगे कि जो एब्जॉर्बेंस चाहिए उतने वेवलेंथ पे उतना ही आ रहा है कि नहीं। ये सारी चीज़ें हम चेक करते हैं। तो यूवी विजिबल में हमारी मेनली क्या चेक होती है, वेवलेंथ और एब्जॉर्बेंस। Then IR spectroscopy जो होती है इसका यूज़ है कि ये फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन के लिए किया जाता है। फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन मीन्स कि इसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है, सी एच ओ लगा हुआ है, सी ओ एच लगा हुआ है, ये कोई भी ग्रुप्स ऐसे फंक्शनल ग्रुप जो लगे हुए हैं इनके डिटेक्शन के लिए हम आई आर स्पेक्ट्रोस्कोपी यूज़ करते हैं। वो जो नियर मिड फार दिया हुआ है वो ड्रग का जो भी वेवलेंथ हमारे फार्माकोपिया में दिया होगा तो हम जो लैब में सिंथेसाइज करेंगे उसके वेवलेंथ के अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें चेक होंगी। देन मास स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है ये हमारे मास के लिए, मास मीन्स उसके वेट के लिए यूज़ की जाती है। तो मास स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है कंपाउंड के मास चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये हो गई हमारी टाइप्स ऑफ स्पेक्ट्रोस्कोपी और ये सब चीज़ें हो गई। अब इनमें जो वेवलेंथ की बात आ रही है ये क्या होती है इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। कई टर्म्स आएंगे हमको स्पेक्ट्रोस्कोपी में पढ़ने के लिए, जैसे उसमें से पहला एक है हमारा क्या, वेवलेंथ। तो वेवलेंथ क्या होता है ये जानते हैं। वेवलेंथ एकदम सिंपल सा है। वेवलेंथ मीन्स कि डिस्टेंस बिटवीन, डिस्टेंस बिटवीन, सपोज हमारा कोई कंपाउंड है, कोई एक हमको ये जो हम एनालिसिस करते हैं उसमें क्यूवेट यूज़ करते हैं, तो क्यूवेट है, इसमें कोई कंपाउंड भरा हुआ है, हमारा सॉल्यूशन है कंपाउंड का, और इससे जब हमारी रेज क्रॉस करती है, ठीक है, जब यहाँ से रेज क्रॉस करती है तो हमें पता है लाइट सोर्स यहाँ पे दिया है हमने, कोई एक यहाँ पे लाइट सोर्स दिया हुआ है, तो उससे जो रेज क्रॉस करेगी तो ये हम सभी को पता है कि लाइट जो होती हैं वो वेव के फॉर्म में होती हैं, इस तरीके से क्रॉस करती है, है ना। वेवलेंथ, तो वेवलेंथ क्या होता है इसमें वो बताते हैं। वेवलेंथ मीन्स कि ये जो हमारा ये पार्ट है, चाहे यहाँ ले लें चाहे यहाँ ले लें, कहीं भी बोल सकते हैं हम, तो ये जो दो ऊपर के वेव्स ऊपर जा रही हैं उनको हम बोलते हैं क्रस्ट, और ये जो नीचे का पार्ट होता है दो वेव्स के बीच में ये जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं ट्रफ्स, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या, वेवलेंथ क्या है, डिस्टेंस बिटवीन टू क्रस्ट और टू ट्रफ्स, मतलब ये टू क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस या टू ट्रफ्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है वही होता है क्या चीज़, वेवलेंथ। ओके, बिल्कुल सिंपल सा है। और इसको जो हम डिनोट करते हैं, बताते हैं कि इसको मतलब डिनोट तो मालूम ही होगा सबको, तो इसको हम लैम्डा से, अभी नीचे भी बात कर रहे थे, वेवलेंथ जो होती है जो यहाँ चेक की जाती है, तो वेवलेंथ क्या है, टू क्रस्ट या टू ट्रफ्स के बीच का डिस्टेंस है जिसको हम लैम्डा से डिनोट करते हैं। और इसकी जो यूनिट होती है, यूनिट जो है एंगस्ट्रॉन्ग होती है। इसके अलावा नैनोमीटर में देख रहे हैं हम सभी की वेवलेंथ, और इसके अलावा माइक्रोन में भी होती है, जैसे कि हमने आईआर में माइक्रोन में बताया, नैन और यूवी में नैनोमीटर में बताया। ये सारी चीज़ें एक दूसरे में कन्वर्ट भी की जा सकती हैं, उनको भी हम आगे डिस्कस करेंगे।
देन ये हो गया वेवलेंथ। ऐसे ही स्पेक्ट्रोस्कोपी में एक और टर्म आता है वेव नंबर। वेव नंबर, ठीक है। अब वेव नंबर क्या होता है वो चीज़ बताते हैं। तो वेव नंबर होता है एक special frequency of wave. Wave number क्या है? Special frequency of wave means कि जो क्या कहते हैं नंबर ऑफ वेव्स जो होती हैं पर यूनिट डिस्टेंस, मतलब जो हमारा ये एक जो हम क्यूवेट ले रहे हैं यहाँ पे सॉल्यूशन, तो उसमें जो वन सेंटीमीटर का ये पाथ लेंथ है, ये वन सेंटीमीटर का ये पाथ लेंथ है, तो ये क्या होता है, वेव, वेव नंबर क्या होता है, number of waves per unit distance, per unit distance, per unit distance means one centimetre path length. तो ये क्या होता है हमारा वेव नंबर। देन इसको हम डिनोट करते हैं म्यू बार से, डिनोटेड बाय म्यू बार। और अगर इसको हम डिस्टेंस के थ्रू अगर हम देखते हैं तो क्या होगा, वेवलेंथ के थ्रू अगर हम देखते हैं तो mu bar is equal to हो जाता है वन बाई लेमडा। देन जो है तीसरा एक और टर्म बार बार आ रहा है हमारा फ्रीक्वेंसी। थर्ड पॉइंट है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मीन्स क्या होता है? फ्रीक्वेंसी यही कि जो यहाँ पे जो हमने ये क्यूबेट बताया है वन सेंटीमीटर का पाथ लेंथ की बात तो हो जाएगी हमारी क्या चीज़, वेव नंबर में। फ्रीक्वेंसी में क्या बात होती है कि ये जो वेव्स जा रही हैं, यहाँ से जो वेव्स जा रही हैं, तो वेव्स जो है एक सपोज हमने एक मिनट टाइम डिसाइड कर दिया, तो एक मिनट के अंदर में दिए गए समय में मीन्स पर्टिकुलर एक एक पॉइंट से, पर्टिकुलर एक पॉइंट से कितनी नंबर ऑफ वेव्स क्रॉस कर रही हैं, मतलब ये जो आ रही है ये जो क्रस्ट आई ये क्रॉस करके चली गई इसी पॉइंट से, देन ये दूसरी क्रस्ट आ रही है ये क्रॉस करके इधर से चली गई, तीसरी क्रस्ट आ रही है वो चली गई। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है कि कितना फास्ट वो जा रही है, फास्ट इसमें नहीं कंसिडर करेंगे, मीन्स कि एक दिए गए समय के अंदर में एक दिए गए पॉइंट से कितने, कितनी क्या कहते हैं वेवलेंथ्स क्रॉस कर जा रही हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी, उस वेव्स के क्रॉस करने की फ्रीक्वेंसी। और मतलब इसके डेफिनेशन लिख दें यहाँ पे, number of occurrence Number of occurrence of a repeating repeating event per unit per unit time. मतलब एक समय हमने दे दिया कि मान लो एक मिनट अगर हमने डिसाइड कर दिया तो उस एक मिनट में एक दिए गए पॉइंट से कितनी फ्रीक्वेंसीज क्रॉस कर जा रही हैं, तो वो क्या होता है फ्रीक्वेंसी। देन वेव नंबर को हमने बताया कि वेव नंबर में क्या होता है कि एक पाथ लेंथ से जो फ्रीक्वेंसी जो हमारे वेव्स क्रॉस कर रही हैं तो वो क्या होता है, एक मतलब यहाँ पे स्पेस डिसाइड किया गया और यहाँ पे समय डिसाइड किया गया। फ्रीक्वेंसी में समय, वेव में वेव नंबर में स्पेस डिसाइड किया गया, पाथ लेंथ डिसाइड कर दिया गया कि वन सेंटीमीटर पाथ लेंथ से जितनी वेव्स क्रॉस कर रही हैं। और वेव लेंथ में क्या होता है कि एक जो वेव ऊपर की दो वेव्स के बीच की जो डिस्टेंस होती है, मींस क्रस्ट जो होते हैं उनको क्रस्ट बोलते हैं, तो दो क्रस्ट के बीच की डिस्टेंस या फिर दो ट्रफ्स के बीच की डिस्टेंस को हम वेव लेंथ बोलते हैं। दूसरा जो फ्रीक्वेंसी का जो यूनिट है, अगर इसको हम यूनिट देखते हैं इसकी, तो ये हर्ट्ज होती है और इसकी जो आ, मतलब यूनिट जो है वो हर्ट्ज होती है और इसको हम डिनोट करते हैं म्यू से और वेव नंबर को म्यू बार से। और इसकी जो यूनिट है वो क्या है, साइकिल पर यूनिट या फिर पर सेंटीमीटर इन सेंटीमीटर इनवर्स। इसकी जो यूनिट है वो क्या है, साइकिल पर यूनिट या फिर सेंटीमीटर इनवर्स, क्योंकि अगर हम देखें तो इसका सेंटीमीटर होगा वेवलेंथ का, तो ये जस्ट इसका अपोजिट हो रहा है, तो वे जब ये लैम्डा ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर इनवर्स हो जाएगा। सेंटीमीटर की पावर माइनस वन को इनवर्स बोलते हैं। तो आज तो हम इतना ही चैप्टर डिस्कस कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे थोड़ा हमने सिर्फ क्या कहते हैं कुछ डेफिनेशंस की बात की और नॉर्मली स्पेक्ट्रोस्कोपी कितने टाइप्स की हैं वो बात की और स्पेक्ट्रोस्कोपी की डेफिनेशन देखी। अब हम अगला नया चैप्टर लेके आएंगे और वहाँ पे एक एक स्पेक्ट्रोस्कोपी मीन्स की डिस्कस करेंगे। जैसे कि यहाँ भी अभी जो हम नेक्स्ट लेक्चर लेके आने वाले हैं उसमें हम यूवी विजिबल से स्टार्ट करेंगे। यूवी विजिबल का इंट्रोडक्शन, वो किस लॉ पे काम कर रहा है, उसमें क्या प्रिंसिपल इन्वॉल्व हुआ है, क्या क्या चीज़ें होती हैं उसमें, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और जिसको ये लेक्चर अच्छा लगा हो लाइक सब्सक्राइब शेयर भी करना सब लोग, और किसी को कुछ एक्स्ट्रा पूछना भी हो इसमें तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में करो क्वेश्चन। Thank you.